नमस्कार मुत्रू मैं बैजनत प्रजापती मेरे चैनल ब्लैक पॉर्ट्री निजाओंबाद में आपका हर्दीक स्वागत है रात के नव बजे है टंप्रेचर लगभग आठ डिग्री है कराके की ठंड पड़ रही है और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनों और अपने बच्चों का अपने परिवार का ख्याल किये कपड़े का यूज करिए आग जलाईए अलाव जलाईए और प्रियोग में लाईए तो आज मेरा टॉपिक रहा है काफी दने बाद वीडियो बना रहा हूं चुकि ठंड के उज़ा से काम रुका हुआ है पॉर्ट्री का चुक हर कस्टमER के तरफ से मैक्सिमम लोगों के तरफ से कि आप मिट्टी का बर्तन लोगों को बनाते हैं, बेजते हैं, क्या आप इस्तेमाल करते हैं तो आज मेरे घर मिट्टी के बरतर में बना हुआ है बाटी चोका है और जिसमें डाल चावल जो भी बना है जो किसका इस्तमाल होता जाता है डेली कुछ अलग-अलग आइटम मनते हैं लेकिन अपने उत्तर भारत में भौरी चोखा दाल चावल बहुत स्वाधिश्ट माना जाता है तो मैं उसको बता दो दिखा दता हूँ कि ये कैसे बना हुआ है अब दो दो हम्या है साध एक में डाल है और एक में चावल है बाटी शामने है और देखिए इसमें डाल है और यह फ्राइब है देशी घी से है और देखिए चावल बना हुआ है और आप देखिए बिल्कुल यह देशी घी में डाल बनी हुई है जावल और यह बाटी है चोखा भी स्पार्ट में रखा हुआ है तो अब मैं बता दूं मैं लोगँ आपको शला देता था कि मेश्री बतन बनाने के बाद बतन को जमीन से ना टच करें तो इसलिए देखी ये चुले के साथ इस्टेंड मिले हुआ लोहे का लोहे पर रखे हुए हैं ये टिप्स आपको इसलिए बता रहा हूं चुकि मिट्टी का बरतन कोई मेटल तो है नहीं जैसे ही उसको ठंडा लगता है तो क्रेक होने के चांसे होते हैं इसल करिए पुराने समय भी इसका इस्तमाल होता रहा है लेकिन उपले होता था हम लोग गैस पर बनाते हैं चुकि उपला संभो नहीं है आज के जमाने में तो इस तरह से आज मेरे घर भरी चोखा दाल चावल की ब्योस्था है और ठंड़क का हम लोग इंज्वाय कर रहा है कि ठंड़क में थुरा सा दुश्था करने में परिशानी होती है अदरवाइस सारे बरतन वेरा मिट्टी के ही प्रयोग होते हैं और तभी मैं लोगों को शला देता हूं कि आप भी मिट्टी का बरतन इस्तमाल करें और खुब खाये स्वादिष्ट खाये बढ़ियां खाये बढ़ियां से रहें तो मित्रों यह वीडियो हमने छोटा समनाय हुआ है तो यह कैसा लगा आप अपना फिट बैक जरू दीजिएगा मैं स्वाद के बताओ स्वाद बढ़िया है खाने के बाद बताऊंगा लेकिन हो सकता है मैं उसमें कमेंट में लिग दूँ या उसका ज वीडियो देखा आपका फिट बैक जरूरी है मुझे फिट बैक दीजिएगा और यह वीडियो कैसा लगा है जरू बताइएगा स्वाद के बारे में आप अपने घर बनवाईए हमको भी इन्वाइट करिए जरू आने कोसिस करेंगे तो इसीक साथ मत्रों अपना और अपन बंदे मात्र